कह रहा है कि in triangle P Q R C is the centroid. Centroid कैसे मिलता है भाई? मीडियन के इंटरसेक्शन से। तो अगर मैं PQR की बात कर रहा हूँ तो देखिए इन्होंने क्या दिया हुआ है, मैं बना देता हूँ। ये कह रहा है 30 है, QR आपका 36 है, तो ज़रा PQR अगर लिखेंगे तो P यहाँ आएगा, Q यहाँ आएगा, यहाँ R आएगा। तो ये वैल्यू आपकी 36 है और ये वैल्यू आपकी क्या है सर? ये वैल्यू आपकी 50 है, जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए ये मैं ज़रा मीडियंस ड्रॉ कर रहा हूँ और इनका जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होता है इसी को बोलते हैं centroid, है ना। यहाँ जी से रिप्रेजेंट करते हैं इसको, तो कर देते हैं। फिर कह रहा है ये D पॉइंट है जो कि इसका मिड पॉइंट है QR का, वो दिया हुआ है। आपको लेंथ बताना है CD का, जहाँ पर C क्या है, इन्होंने centroid को सॉरी C बोला हुआ है तो C लिख देते हैं, ठीक है, C लिख देते हैं centroid को। CD की वैल्यू पूछिए। अब आपको ये मालूम होगा शायद कि जो centroid होता है वो इस मीडियन को, इस मीडियन की अगर बात करें तो टू रेशियो वन में डिवाइड करता है, जहाँ पर जो लार्जर पोर्शन होता है 2 वो वर्टेक्स के साइड होता है। जैसे इसकी बात करेंगे तो ये भी टू रेशियो वन हो जाएगा। तो आप बताइए अगर आपको CD की वैल्यू निकालनी है तो एसेंशियली आपको इस मीडियन की लेंथ निकालनी है, और अगर इस मीडियन की लेंथ निकल गई तो उसका 1/3 मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। आपको एक एक्सप्रेशन ज़रूर मालूम होगा, बचपन में ही आपने पढ़ा होगा और अभी तक उसने आपका पीछा नहीं छोड़ा है। वो ये है कि अगर साइड्स दी हैं, जैसे ये पी क्यू स्क्वायर मैं लिखूं और मैं पी आर स्क्वायर लिखूं, पी क्यू स्क्वायर और पी आर स्क्वायर, तो ये होता है ट्वाइस ऑफ ये वैल्यू, मीडियन ये वाला ले लो आप पी डी स्क्वायर प्लस ये वैल्यू ले लो डी आर स्क्वायर। ये होता है एक्सप्रेशन, ये आपको ज़रूर मालूम होगा। इसी में वैल्यूज़ रख देनी है और आपका आंसर निकल आएगा। देखिए ये पर्टिकुलर वैल्यू कितनी दी है, 30 स्क्वायर, ये वैल्यू आपकी हो गई P R 50 square, twice of P D square. देखिए मुझे निकालना है तो मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ, D R square will be, क्योंकि ये मीडियन है तो ये कितना होगा, ये 18 होगा। 18 स्क्वायर आपका होता है 324। अब देखिए डायरेक्टली मैं पी डी स्क्वायर लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। पी डी स्क्वायर क्या होगा, ध्यान से देखिए, ये वैल्यू 2500 प्लस 900 आपका हो गया 3400, ये आपका हो गया 648, तो आपका ये 3400 हो गया और आप उसमें 648 माइनस कर रहे हैं। देखिए अब 3400 में अगर आप ये 648 माइनस करोगे तो आपको क्या मिलेगा, 2752। देखिए यही की है, फास्टर कैलकुलेशन आपको करना है, सिंपल एडिशन सब्ट्रैक्शन स्लो नहीं होना चाहिए ना, बिल्कुल आसानी से सब्ट्रैक्शन आना चाहिए। जितना फास्ट आप सब्ट्रैक्शन और एडिशन कर पाओगे उतनी जल्दी आपका आंसर आएगा। डिवाइडेड बाई 2। आपको अब सेकंड भी नहीं लगना चाहिए आंसर लगाने में कि ये four root eighty six by three होगा। मैंने देखिए कैसे किया, मैं आपको समझाता हूँ। देखिए पहली चीज़ तो यहाँ पर है कि रूट एट्टी सिक्स सारे ऑप्शन में आ रहा है, तो आपको ये दिमाग खराब नहीं करना है कि इससे अब क्या बाहर आएगा। ये क्लियर कि भाई यहाँ पर एक रूट एट्टी सिक्स का टर्म तो आना ही आना है। अब जब ये रूट एट्टी सिक्स आपने यहाँ रख दिया है ना, तब आप अब देखो कि इससे क्या बाहर ला सकते हैं। देखो अगर ये 86 हो गया, प्रोडक्ट में यहाँ पर कौन सा नंबर आ सकता है, जरा ध्यान से देखना। Out of the given option, इसका मतलब है 4 आएगा अंदर, 4 बाहर निकाल रहे हो आप, नहीं, 4 से अगर 8 को मल्टीप्लाई करोगे तो 300 से 400 के रेंज में आप हो, है ना, वो नहीं चाहिए। इसको 16 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो देखिए तब ये बनेगा 16 टाइम्स 8 1280 और प्लस 96, राइट। तो यहाँ पर तुरंत आपको पता लगा ये 4 बाहर आएगा, यानी पीडी की वैल्यू 4√86 होगी। ये चीज़ मैंने विजुलाइज कर ली थी और फिर मुझे पता था इसको 3 से ही तो डिवाइड करना है, तो 4√86 बाई 3 ही आंसर हो सकता है। अब देखिए जो लोग नासमझ हैं वो क्या गलती कर जाते हैं इस क्वेश्चन में कि वो खुद से कोशिश करते हैं कि इस, इसका आंसर निकाल लें, क्या बाहर आएगा, तो पहले 2 से कोशिश करते हैं, 4 से कोशिश करते हैं, वो समय की बर्बादी है। आपको आंसर ऑप्शंस में आपका दायरा सेट कर दिया गया है, उसका इस्तेमाल करोगे तुरंत वैल्यू आएगी, आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए हमेशा ना आंसर को देखने से एक वही कह रहे हैं जो, जो कैलकुलेशन का जो दायरा है वो सीमित हो जाता है और आपको बहुत मदद मिलती है इस्तेमाल करिए। जैसे इसमें हमने डायरेक्ट ऑप्शन का इस्तेमाल हम नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमको ये वैल्यू निकालनी थी तो हम डायरेक्टली शुरू नहीं कर सकते कि इसको मैच करा लें, है ना, वो नहीं कर सकते हैं, वो उल्टा लंबा हो जाएगा उल्टा। तो इसको हमने सॉल्व सीधा किया, बट कैलकुलेशन में हम इसकी हेल्प ले रहे हैं। इसको देख के हमें पता है कि रूट एटी सिक्स अंदर छूटेगा। कितनी आसानी से देखिए क्वेश्चन हो रहा है बिना किसी प्रॉब्लम के।